तो आज मैं आपको लेकर आया हूँ एक ऐसी रेसिपी जो कि है keema stuffed idli की, बहुत ही ज़बरदस्त और बेहतरीन नाश्ता है ये। तो चलिए यहाँ पे देखिए, सबसे पहले urad dal मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये हमको लगी है एक कटोरी, यानी कि अगर इसकी क्वांटिटी आप देखें तो 250 ग्राम है, जिसको हमको पानी में भिगो कर रखना है सात घंटे। तो ये हमने एक कटोरी urad dal ली है, जैसे मैंने आपको बताया इसकी क्वांटिटी है 250 ग्राम, यानी कि पाव किलो। तो इसको हमको सात घंटा पानी में भिगो कर रखना है। ये हो गया हमारा काम। उसके बाद हमको यहाँ पे देखिए सात घंटे हो चुके हैं। अब हम इसको पीसेंगे, यानी कि इसको ग्राइंड करना है, बहुत ही महीन इसका पेस्ट बनाना है। लेकिन साथ ही साथ इसमें क्या जाएगा वो मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों ये हम बना रहे हैं चावल के रवे की इडली बनाने, तो चावल का रवा कैसे निकालते हैं और कैसा आपको उसमें यूज़ करना है तो मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। तो सबसे पहले जो हमने urad dal सात घंटे भिगो कर रखी थी उसको पीस लेंगे, यानी कि उसको ग्राइंड कर लेंगे। और यहाँ पे इम्पोर्टेंट टिप आने वाली है अभी, जब भी आप घर पर इडली बनाते हैं तो उसको सॉफ्ट कैसी बनती है और बिना सोडा या इनो के कैसे आप उसको नेचुरली फूलती है इडली, तो उसका राज ये है। ये poha है, जो भी आप पतला या जाड़ा जिसको मोटा poha बोलते हैं वो आप ले सकते हैं। उसको हमको लगा है हाफ कटोरी, तो आधी कटोरी poha लगा है जो हमने हमारे जार में अभी ऐड कर दी। तो इसके बाद यहाँ पे हमको थोड़ा सा पानी लगेगा। हम बारी बारी कर कर पीसेंगे, जो हमारी टोटल क्वांटिटी है उसको हम थोड़ा थोड़ा कर कर पीस कर एक बड़े से पतीले में कलेक्ट करते जाएंगे। तो इसको हमने यहाँ पे देखिए, हमने बहुत ही फाइन इसका पेस्ट बना लिया है। और यहाँ पे हमने चावल का रवा रेडी कर कर रखा है जो जो हम हमारे इस पेस्ट में डायरेक्टली ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी फर्स्ट राउंड हमने पीस लिया और जो मैं आपको अभी नेक्स्ट दिखाऊंगा ये है इडली का रवा, यानी कि जो हमने चावल का रवा पहले से ही रेडी कर कर रखा है। दो कटोरी हमने यहाँ पे यूज़ की है। यहाँ पे देखिए दो कटोरी चावल का रवा रेडी है। चावल का रवा मतलब जो डोसे का चावल होता है उसको हमने पीस कर यहाँ पे रेडी रखा है, जो कि हमारे बैटर में जाएगा। तो आप उसको बनाकर भी रख सकते हैं, एक महीना तक वो अच्छा रहता है। उसको एयर टाइट कंटेनर में रखिएगा। तो हमने एक बड़े पतीले में जो हमने पीस लिया है urad dal और poha वो ऐड कर दिया। और यहाँ पे जो पानी की क्वांटिटी लगी है हमको टू एंड जो हाफ से कम, यानी कि सवा दो कटोरी वाटर लगा है। जो सेम कटोरी जो हमने ली है poha या urad dal के लिए, वही कटोरी से हमने सवा दो कटोरी यहाँ पे पानी ऐड करनी है टोटल। अभी तक हमने वो ऐड नहीं किया है, मैं आपको आगे की भी कंप्लीट क्वांटिटी बता रहा हूँ जो हमको इसमें लगी है। तो इसको अच्छी तरीके से हमको इसको मिक्स करना है। तो यहाँ पे देखिए इस पतीले में अभी हमने urad dal poha का मिक्सचर तो ऐड कर दिया, पानी भी हमको टोटल थोड़ा सा ऐड किया, टोटल हमको लगेगा सवा दो कटोरी पानी। अब हम इसमें जो हमारा इडली का रवा है वो इसमें ऐड करेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया दो कटोरी इडली का रवा लगेगा और हमने इसमें एक कटोरी urad dal डाली थी। जो जितनी भी urad dal होती है उसके डबल क्वांटिटी का हमको यहाँ पे रवा लगता है। तो जैसे मैं, मैंने आपको बताया था ये चावल का हमने रवा बना लिया था, घर पर ही बनाया। अगर आप चाहें तो जो मार्केट में इडली का रवा मिलता है, पैकेट्स मिलते हैं, वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार हमने पतीले में ऐड होने के बाद इसको अच्छी तरीके से हम इसको मिक्स करेंगे, बहुत ही इसको तरोली मिक्स करेंगे। और एक बार ये मिक्स होने के बाद हम इसमें कम जितना पानी हमको चाहिए वो मैंने आपको बताया है, वो हम इसमें ऐड कर कर इसको हमको overnight रखना है ढककर। तो इसको कम से कम हमको सात से आठ घंटा रखना है। तो इसको आप लेकिन इसको ढककर आपको गर्म जगह पे रखना है, यानी कि आपके किचन में ही रखिएगा इसको। तो यहाँ पे इसको, और ये आप मैं आपको जब दिखाऊंगा ये सुबह में तो ये फूला हुआ रहेगा बिना किसी सोडा के या इनो के। तो मैं आपको ये बार बार इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि घर पर जो हमारे चीज़ें होती हैं, नेचुरल चीज़ें, उसी से अगर हमारे यहाँ काम बन जाता है तो हम आर्टिफिशियल चीज़ें की हमको बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है। बहुत से लोग इसमें सोडा या इनो ऐड कर कर इसको बनाते हैं इडली डोसा को, लेकिन इसकी बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ पे देखिए इसको हमको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया तो हमारे चैनल पे moms food diary पे आपको बहुत सारी रेसिपीज़ ऐसे मिलेंगी जहाँ पे हमने उसको और बेहतर एनहेंस किया है और उसको हेल्दी बनाया है। तो ये यहाँ पे देखिए पानी हमने ऐड कर दिया है। तो आप इतना ध्यान में रखिएगा कि इसमें सवा दो कटोरी पानी लगाए और इस पूरे रेसिपी के दौरान मैंने जो आपको बताया थोड़ा थोड़ा पानी कर ऐड करके हमने इसको मिक्स करते हमने गए हैं। तो इसको अच्छी तरीके से एक बार मिक्स होने के बाद इसको हमको overnight रखना है। यहाँ पे देखिए इतनी इसकी कंसिस्टेंसी इतनी रखनी है और इसीलिए मैंने आपको मैं आपको टोटल क्वांटिटी बता रहा हूँ ताकि आप आपसे कम ज़्यादा ना हो। तो सवा दो कटोरी पानी में ही इसका कंप्लीट काम हो चुका है। यानी कि जितना हमने urad dal और जो रवा लिया है, चावल का रवा, उसके हिसाब से टू एंड वन फोर्थ यानी कि सवा दो कटोरी पानी में ये कम्प्लीटली रेडी हो चुका है हमारा बैटर। इसको अब हम overnight रखेंगे ढककर और उसको गर्म जगह पर ही रखिएगा, यानी कि इसको किचन में रखिए, सबसे बेस्ट वही है। और दूसरे दिन सुबह या तो सात आठ घंटे के बाद इसको आप इडलियाँ बनाना शुरू कर दीजिए। और जैसे कि ये हमारी रेसिपी स्टफ्ड कीमा वाली इडली है, तो मैं आपको नेक्स्ट दिखाऊंगा हमारा कीमा हम कैसे इसमें स्टफ़ करके बनाएंगे। तो इसको ढककर हम रखेंगे सात से आठ घंटे या तो overnight के लिए। और यहाँ पे देखिए हमने कढ़ाई में दूसरी तरफ हमारा कीमा रेडी हो चुका है। या तो आप मटन का कीमा बना सकते हैं या तो चिकन का कीमा बना सकते हैं। इस कीमे की कंप्लीट रेसिपी हमने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर देखिए। वहाँ पे मटन कीमा और दूसरे कीमे की रेसिपी आपको मिल जाएगी, वहाँ पे लिंक है, मैंने वहाँ पे पेस्ट की है, नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेक करिए। यहाँ पे देखिए दूसरे दिन सुबह किस तरीके से आटा फूल गया है, ये जो इडली का बैटर है कितना ऊपर आ गया है फूल कर, बिना किसी आर्टिफिशियल चीज़ के लिए चीज़ यूज़ करें हमने ये अचीव किया है। तो यहाँ पे ऊपर से हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया है इसमें, एक टेबल स्पून नमक। उसके बाद हम इसको कम्प्लीटली मिक्स करेंगे और जैसे हम मिक्स करके हो जाएगा तो ये सेट हो जाएगा नीचे। तो पहले वाले आपने साइज़ पे ये आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए किस तरीके से हमारा आटा यानी कि जो हमारा इडली का बैटर है वो तैयार हुआ है, नेचुरली हमने ये अचीव करा है। तो इसको एक बार अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब ये रेडी है इडली बनाने के लिए। तो इडली का जो कुकर होता है, जो स्टीम का कुकर होता है इडली का, उसके जो बर्तन होते हैं जहाँ पे इडली हम प्लेस करते हैं इडली का बैटर, तो उसमें हम सबसे पहला लेयर हमारा जाएगा इडली के बैटर का। उसके बाद हम हम कीमे का एक लेयर ऐड करेंगे इसमें और फाइनली और एक लेयर इडली के बैटर का होगा। उसके बाद इसको हम रखकर स्टीम करेंगे यानी कि पकाएंगे। तो इडली के कुकर में हम बना रहे हैं इसको। तो यहाँ पे देखिए हमने एक बड़े से स्पून यूज़ करके जो हमारा कीमा है, मटन का कीमा, वो हमने इसमें इस तरीके से बीच में थोड़ा सा इसको फैलाते हुए ऐड करना है। एक बार सभी इडलियों के ऊपर हमने ये रख दिया, कीमा ऐड कर दिया उसमें। उसके बाद फिर से ऊपर से एक हमारा इडली के बैटर का लेयर जाएगा, उसको हम कवर करेंगे, कम्प्लीटली कवर ढककर उसको हमको क्लोज करना है, कवर करना है सभी कीमा को जो डाला है। तो इसी तरीके से ये हमारी हो जाएगी keema stuffed idli, जो आप खाएंगे तो उसको बहुत ही ज़बरदस्त मज़ा आएगा। ये एक अल्टीमेटली ज़बरदस्त रेसिपी बनने वाला है, एक मस्ट ट्राई रेसिपी है। जो आप इडली के जो टेस्ट के साथ जो कीमा, जो तीखा, जो मसालेदार हमारा कीमा बना है, वो जब जब आप खाएंगे तो इसको कोई भी चटनी या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। एक stand alone keema stuffed idli की रेसिपी है, तो इसको ज़रूर बनाएं। नाश्ते में बना सकते हैं आप इसको, या तो आप ऐसा लंच या डिनर में भी आप इसको बना सकते हैं। उसको उस तरीके से आप इसको प्लान कर कर बनाइए, बहुत ही आसान है इसको बनाना। थोड़ा आपको काम है, प्रिपरेशन लगेगा इसमें, लेकिन जब अल्टीमेटली आप, आप खाएंगे इडली ये तो आपको बहुत ही ज़बरदस्त मज़ा आएगा। तो इसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया, ऊपर से हमको एक और इडली के बैटर का लेयर कवर करके इसको हम बर्तन को हमारे कुकर में रखेंगे और आपको कंप्लीट पंद्रह मिनट तक उसको स्टीम करना है, स्टीम कुक करना है। तो जो इडली का बर्तन होता है उसके बेस में हम पानी डालते हैं और एक लेवल होता है वहाँ पे जहाँ जितने तक आपको पानी ऐड करना होता है उसके ऊपर हमारे ये इडली के बर्तन एक का एक एक करके हम उसको रखते जाते हैं और फाइनली उसको क्लोज कर कर हमारे इस कुकर को हम पूरी आंच पे पंद्रह मिनट तक पकाते हैं, स्टीम करते हैं बेसिकली। तो ये उसके बाद हमारी इडली तैयार हो जाएगी। तो आज हमने बनाई है keema stuffed idli, जो आप मटन या चिकन कीमा से बना सकते हैं। वो आपके ऊपर प्रेफरेंस है कि आप कैसा उसको खाना पसंद करेंगे, लेकिन कीमा आप ऐड करके इसको आसानी से बना कर बना सकते हैं। तो इसको ज़रूर बनाएं, ये एक मस्ट ट्राई है।
तो अब हम हमारी इडली के बर्तन को यहाँ पे देखिए पानी हमने ऐड कर दिया नीचे, बेस में पानी जाएगा, उसके ऊपर जो आप वहाँ पे लेयर देख रहे हैं वहाँ पे हमारा इडली के बर्तन एक एक करके हम रखते जाएंगे और फाइनली इसको ऊपर और एक रखकर क्लोज़ करेंगे। कंप्लीट क्लोज़ करके उसको गैस ऑन करके पंद्रह मिनट हमको पकाना है। और एक बार ये पकने के बाद हम चेक भी करेंगे इसको। तो मैं जो आपको पंद्रह मिनट बता रहा हूँ ये हमने कम्प्लीटली चेक कर कर ही मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब ये है कि पंद्रह मिनट में ये परफेक्टली पक जाएगी। तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा चेक करके किस तरीके से हमारी इडली तैयार होगी। उसको ढककर पंद्रह मिनट इसको पकाना है, ज़रूर ध्यान में रखिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट या कुछ भी आपको पूछना है तो ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन के थ्रू आप पूछ सकते हैं। कोई भी आपका सवाल या कुछ भी डाउट होगा तो यहाँ पे देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे देखिए इडली किस तरीके से पक चुकी है। इसका जो जैसे दिखने में आपको समझ आएंगे कि ये, फिर भी हम उसको चेक करते हैं, थोड़ा सा हमने चाकू की मदद से थोड़ा चेक किया है और यहाँ पे कम्प्लीटली ये पक चुकी है। और अब एक सबसे इम्पोर्टेंट और एक टिप ये है कि एक बार ये इडली का बर्तन निकालने के बाद इसको तीन से पाँच मिनट आप उसको वैसे ही रखें, उसके बाद इडली को बर्तन से निकालिएगा। इससे क्या होता है कि ये कम्प्लीटली थोड़ा ठंडा होने के बाद आराम से निकलती है और ये कंप्लीट होल जो पूरी साबुत इडली आप उसको निकाल सकते हैं। नहीं तो आपको ऐसा होगा कि अगर आप तुरंत निकालना, निकालने की कोशिश करेंगे तो वो टूट भी सकती है। इसलिए आपको तीन से पाँच मिनट उसको रुकिएगा, उसके बाद ही आप या तो एक चाकू की मदद से, सबसे बेस्ट है चाकू यूज़ करके आप उसके बेस में उसको वहाँ से सेट करके एक एक निकालते जाइएगा। तो ये मैं आपको दिखाऊंगा अभी किस तरीके से ये, ये बनी है और खाने में बहुत ही लाजवाब है ये। जो इडली का टेस्ट और जो कीमा आएगा उसमें जो तीखा जो मसालेदार कीमा होगा, बढ़िया लगेगी। बहुत ही स्टैंड अलोन रेसिपी है, मतलब इसके, इसके लिए कोई चटनी की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ चाय के साथ आप इसको खा सकते हैं। आप इसको घर में ज़रूर बनाइएगा। और आपको तो ये देखिए हमारी इडली तैयार है, देखने में भी कैसी है। इसको जो आप थोड़े पैचेस देख रहे हैं, कीमा दिख रहा है उसमें इडली में, बहुत ज़बरदस्त दिखने में भी है और खाने में भी उतनी ही या उससे ज़्यादा लाजवाब है। तो आप इसको ज़रूर और ज़रूर बनाएं, एक मस्ट ट्राई रेसिपी है ये keema stuffed idli. तो उसको दोस्तों हमारे चैनल पे आपको मैं लाता हूँ बहुत ही डिलीशियस होममेड रेसिपीज़ और जो नॉर्मल रेसिपीज़ को कैसे टेस्ट उसका एनहेंस करें, कर सकते हैं या उसको कैसे हेल्दी बना सकते हैं। हमारे ज़्यादातर रेसिपीज़ आप पाएंगे हम हेल्दी, हेल्थ कॉन्शियस के हिसाब से उसको बनाते हैं। शक्कर की रिक्वायरमेंट जब होती है तब हम कम से कम उसको यूज़ करते हैं, उसकी जगह पे जो ऑल्टरनेटिव होते हैं वो यूज़ करते हैं और जो कम तेल या घी उसके हिसाब से हम बनाते हैं। तो ज़रूर हमारे एफर्ट को अप्रिशिएट करिए। अगर आपको अच्छे लगते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर टैप करें।
और इसको आप मेहमानों को बनाकर भी खिला सकते हैं, आपको तारीफ़ें मिलते जाएंगी और मेहमान इसको खाते जाएंगे, उतनी ज़बरदस्त बनी है। और इसको आप आसानी से किड्स यानी कि जो बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसको डालकर दे सकते हैं और वो भी बड़े मज़े के साथ इसके साथ इसको खाएंगे और आपको फिर से फरमाइश करेंगे बनाने की। तो ये आज ये आज हमने बनाई है keema stuffed idli, जो कि हमने मैंने आपको आपको जो दिखाया कंप्लीट मेथड उसको फॉलो करिएगा। अगर आपके कोई भी डाउट या सवाल है तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। अगर आपको पसंद आए हो तो ज़रूर लाइक करें, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि वो भी इसका लुत्फ़ उठाते रहें इस रेसिपी का। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, देखते रहिए। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।